सभी को नमस्कार। विश्व के अनेक देशों में नाटक और रंगमंच की प्राचीन और समृद्ध परंपराएँ रही हैं। इन देशों में भारत, चीन, मिस्र और ग्रीक देशों का नाम लिया जा सकता है। इन देशों में भी सबसे प्राचीन परंपरा नाटक और रंगमंच की कहाँ पर विकसित हुई, यह कहना कठिन है। पश्चिम के अनेक विद्वानों की यह मान्यता रही कि भारत में नाटक और रंगमंच का विकास ग्रीक नाटक और रंगमंच के प्रभाव से हुआ। यह मान्यता अब निरस्त की जा चुकी है और इसमें अब कोई संदेह नहीं किया जाना चाहिए कि भारत में नाटक और रंगमंच की परंपरा ईसा से कुछ हज़ार वर्ष पहले विकसित हो चुकी थी और उसके प्रमाण ऋग्वेद में, अन्य वैदिक संहिताओं में, वैदिक संहिताओं से संबद्ध ब्राह्मण ग्रंथों में मिलते हैं। एक लोकप्रिय साहित्य की परंपरा वैदिक संहिताओं की रचना के साथ साथ विकसित होती आ रही थी ईसा से कई हज़ार वर्ष पूर्व। इनमें आख्यान और गाथाएँ, ये दो बड़ी प्रचलित विधाएँ उस काल में रहीं। आख्यान और गाथाओं का उल्लेख वैदिक संहिताओं में अनेकत्र आता है। आख्यान लोकप्रिय जातीय विरासत है कथाओं की, जो कि जन समाज में गा गा कर प्रस्तुत की जाती रही। गाथाएँ विशेष अवसरों पर गाए जाने वाले गीत हैं। प्राचीन गाथाओं के वैदिक काल में जो गाथाएँ गाई जाती थी, उनके नमूने हमको मिलते हैं शतपथ ब्राह्मण में, ऐतरेय ब्राह्मण में तथा अन्य वैदिक वांग्मय के ग्रंथों में। जन्मेजय के विषय में एक गाथा उद्धृत है ऐतरेय ब्राह्मण में। आसंदीवती धान्यादम रुक्मिणम हरितस्रजम अश्वम बबंध सारंगम देवेभ्यो जन्मेजय। दौषंती या दुष्यंत दुष्यंत के पुत्र भरत को लेकर के कुछ गाथाएँ गाथाएँ उद्धृत हैं ब्राह्मण ग्रंथों में। तो जन समाज में उन महान राजाओं के संबंध में जो गाथाएँ गाई जाती थीं, उनके उदाहरण हमको इनमें मिलते हैं। और इसी प्रकार का एक लोकप्रिय काव्य नाराशंसी था। तो आख्यान, गाथा, नाराशंसी ये वैदिक काल के जन साहित्य हैं, लोकप्रिय साहित्य हैं। और गाथाएँ राजसूय यज्ञ में गाई जाती थीं, यह निर्देश मिलता है। विवाह के अवसर पर भी गाथाएँ गाई जाती थीं। मैत्राय मैत्रायणी संहिता में विवाह के उत्सव के अवसर पर गाई जाने वाली गाथाओं के कुछ उद्धरण दिए गए हैं। सरस्वती प्रेदमव सुभगे वाजिनीवती यात्वा विश्वस्य भूतस्य प्रजायामस्याग्रतः यस्यां भूतं समभवत् यस्यां विश्वमिदं जगत् तामद्य गाथां गास्यानि या स्त्रीणामुत्तमं यशः। तो ये गाथा मैं गा रहा हूँ जिसमें स्त्रियों का उत्तम यश है और सरस्वती के लिए प्रशस्ति है। इस प्रकार की गाथाएँ विवाह में गाई जाती थी। सीमंतोन्नयन संस्कार जो षोडश संस्कारों में वर्णित है, उसके अवसर पर गाई जाने वाली गाथा का भी उल्लेख उदाहरण आश्वलायन गृह्य सूत्र में दिया गया है। ये गाथा सोम की प्रशंसा में है। सोमोनुराजा अवतु मानुषी प्रजा निविष्ट चक्रासौ, ऐसा इसमें प्रथम चरण में कहा गया है। तो ये पूरा जो लोकप्रिय साहित्य है वैदिक काल में, इसकी भाषा वैदिक संस्कृत है और वाचिक परंपरा में यह प्रचलित रहा। लिपिबद्ध रूप में जहाँ जहाँ उद्धरण इसके ब्राह्मण ग्रंथों में, सूत्र ग्रंथों में मिलते हैं, वैदिक वांग्मय के ग्रंथों में, वहीं हम, वहीं यह हमको प्राप्त होता है। पृथक रूप से गाथाओं का संकलन जिस प्रकार से संहिताओं के मंत्र एकत्र करके और चार संहिताएँ बनाई गईं, उस तरह से उन्हीं के समानांतर गाथा, नाराशंसी, आख्यान, ये जो लोकप्रिय साहित्य प्रचलित होता आ रहा था, जन समाज में पढ़ा, कहा, सुना जाता था, इसके उस प्रकार से संहिताएँ, इसकी उस प्रकार से संहिताएँ नहीं प्राप्त होती हैं। और इन्हीं में से फिर नाटक का भी विकास हो ही रहा था, क्योंकि जो आख्यान है उसका लक्षण ही यह किया गया है कि उसका अभिनय के साथ पाठ किया जाता है। भोज ने उपाख्यान और आख्यान में यही अंतर बताया है कि नलोपाख्यान, सावित्री उपाख्यान इत्यादि जो कथाएँ किसी बड़े प्रबंध में किसी को समझाने के लिए उदाहरण के दृष्टांत के स्वरूप बताई जाती हैं, वे तो उपाख्यान होती हैं। और इन्हीं कथाओं को जब स्वतंत्र रूप से प्रस्तुत किया जाए, गान अभिनय और पाठ के साथ तो ये आख्यान बन जाते हैं। तो आख्यान अपने आप में एक रंगमंच है, आख्यान का रंगमंच है, क्योंकि उसके साथ अभिनय किया जाता है। सूत्रधार के साथ दो पारिपार्श्विक रहते हैं, वे विभिन्न पात्रों का अभिनय करते चलते हैं। सूत्रधार कथा कथन करता है, संगीत, गायन, अभिनय तीनों साथ में चलते हैं। तो यह रंगमंच और एक नाटक उसके साथ में आख्यान का, आख्यान नाटक का रूप ग्रहण कर लेता है, नाटक उसका बन जाता है। तो यह सुपर्णा, सुपर्णाध्याय नाम से वैदिक भाषा में लिखा हुआ नाटक ईसा से कुछ हजार वर्ष पूर्व का, कम से कम एक हजार वर्ष पूर्व ईसा से यह नाटक अस्तित्व में आ चुका था, यह मिलता है वैदिक भाषा में। और इतना प्राचीन नाटक जो ईसा से कुछ हजार वर्ष पूर्व लिखा गया हो ऋग्वेद की भाषा में, क्योंकि यह ऋग्वेद का किल भाग है, विश्व के अन्य किसी साहित्य में मैं समझता हूँ कि नहीं मिलता। इसलिए गयाचरण त्रिपाठी जो वैदिक साहित्य के विश्रुत विद्वान हैं और जिन्होंने इस पर कार्य भी किया है, उन्होंने यह मत उचित ही स्थापित किया है कि यह विश्व के, विश्व का सबसे प्राचीन नाटक हो सकता है। सुपर्णाध्याय रोमन लिपि में जर्मन विद्वान वेबर के शिष्य एलिमर ग्रुबे के द्वारा लेटिन में लिखी गई भूमिका के साथ 1875 ईस्वी में विदेश से प्रकाशित हुआ। अठारह सौ छियासी ईस्वी में अन्य विद्वानों के द्वारा इसका दूसरा संस्करण निकाला गया। विदेशों के अनेक विद्वानों ने इस पर कार्य किया। 19वीं शताब्दी में यह रचना वैदिक भाषा की एक नाटक वहाँ सामने आ जाती है। इस पर कई विद्वानों का ध्यान वहाँ आकर्षित होता है। इसका महत्व वे समझते हैं। भारत में इस ग्रंथ का पता ही नहीं है और हरतेल ने जर्मन भाषा में इसका अनुवाद किया जो प्रकाशित हुआ। गयाचरण त्रिपाठी जो जर्मनी में भी कार्य करते रहे हैं और वैदिक साहित्य पर महत्वपूर्ण कार्य उनका रहा है, उन्होंने अनेक वर्षों के परिश्रम से इसका देवनागरी संस्करण तैयार किया। जो विदेशों में इसके संस्करण निकले हैं वे रोमन लिपि में प्रकाशित हैं और पदपाठ, मंत्र, पदपाठ और जय स्वामी के दुर्लभ भाष्य के साथ उन्होंने हिंदी और अंग्रेजी अनुवाद के साथ पुनः इसको संपादित करके प्रकाशित कराया। 350 पृष्ठों की यह पुस्तक इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र तथा डी के प्रिंट वर्ल्ड के द्वारा संयुक्त रूप से प्रकाशित की गई है 2016 में। यह पुस्तक है और यह वैदिक वांग्मय को एक महत्वपूर्ण योगदान है और रंगमंच और नाटक की अध्येताओं के लिए तो यह एक निधि ही कही जा सकती है।
सुपर्णाध्याय नाम से ही जैसा विदित होता है, गरुड़ गरुड़ इसके नायक हैं। सुपर्ण गरुड़ का एक पर्यायवाची है और गरुड़ का इसमें एक अद्भुत आख्यान है जो पुराणों में भी मिलता है, पुराणों में भी मिलता है, महाभारत में मिलता है। गरुड़ के द्वारा अमृत आहरण की, अमृत स्वर्ग से लेकर आने की कथा महाभारत में और पुराणों में जिस रूप में यह कथा मिलती है, उससे काफ़ी भिन्न रूप में सुपर्णाध्याय इस कथा की नाटकीय प्रस्तुति करता है और यह सुपर्णाध्याय यज्ञ के अवसर पर प्रस्तुत किया जा, जाता था। यह तो निश्चित ही है, क्योंकि इस तरह के जो आख्यान हैं वे वैदिक यज्ञों में प्रस्तुत किए जाते थे। राजसूय यज्ञ में, सोम याग में, वाजपेय याग में इस तरह के आख्यान जिनके उदाहरण हमको श्रौत सूत्रों में मिलते हैं। ब्रह्मचारी पुंश्चली संवाद, अध्वर्यु सोम विक्रयी संवाद, ये नाटक के रूप में, छोटे छोटे नाटक के रूप में वैदिक यज्ञों के अवसर पर प्रस्तुत किए जाते थे। उसके यज्ञ की अनुष्ठान विधि के ये अंग थे। उसी प्रकार से सुपर्णाध्याय भी वैदिक यज्ञ में प्रस्तुत किया जाता होगा, यह कहा जा सकता है। इस सुपर्णाध्याय में कश्यप ऋषि की दो पत्नियों का विवाद आरंभ में बताया गया है, जो महाभारत की कथा में भी आता है, बताया जाता है। और कश्यप ऋषि की कद्रु कद्रु और विनता दो पत्नियां थीं और कद्रु की संतानें सर्प हुई। विनता की तीन संतानों में कनिष्ठ गरुड़ थे। अरुण भी विनता की एक संतान थी, संतान थे जो सूर्य के सारथी बने। और अरुण भी एक पात्र के रूप में इसमें आते हैं। उनके बड़े ओजस्वी सुंदर संवाद हैं इस सुपर्णाध्याय में। तो सबसे कनिष्ठ गरुड़ इसकी संतान थे। और जैसी कथा आती है कि गरुड़ ने देखा कि उनकी माता कद्रु, जो उनकी विमाता हैं, सौतेली माँ है, उसकी चाकरी करती हैं, सेवा करती हैं। गरुड़ ने अपनी माता से कारण पूछा कि तुम अपनी माता, तुम अपनी सपत्नी की, मेरी विमाता की सेवा क्यों करती हो? तो विनता बताती है कि वह अपनी सपत्नी से एक शर्त में पराजित हो गई थी। और कद्रु और विनता का जो विवाद हुआ उच्चैःश्रवा अश्व के रंग को लेकर, उसके संवाद इसमें दिए गए हैं और बड़े नाटकीय संवाद हैं। और विनता शर्त में हार गई। विनता ने कहा कि उच्चैःश्रवा का रंग सफ़ेद है, कद्रु ने कहा कि यह काला रंग है। <clears throat> इस सुपर्णाध्याय में और पुराणों में तथा महाभारत में जो इसकी प्रस्तुति है, उसमें अंतर यह है कि यहाँ कद्रु को पृथ्वी और विनता को द्यौह कहा गया है। ये पूरा यह आख्यान यहाँ प्रतीकात्मक आख्यान बन जाता है। तो द्यौह पृथ्वी के बीच में एक तरह से कलह का यह आख्यान बन जाता है और सामंजस्य दोनों में स्थापित किया जाए, जो स्वर्ग में अमृत है उसको पृथ्वी पर ला करके तो पूरे प्रकृति में संतुलन हो, पर्यावरण में संतुलन हो, यह संदेश एक प्रकार से यह आख्यान देता है। यह जो प्राचीनतम रूप इसका है, उसमें यह विलक्षणता हम कह सकते हैं कि है। और किस प्रकार से गरुड़ अपनी माता को दास्य से मुक्त करने के लिए स्वर्ग जाते हैं, अमृत कलश पर पहरा है, वे प्रहरियों को मार डालते हैं, इंद्र से उनका युद्ध होता है और इंद्र उनको इस शर्त, इस अनुबंध पर अमृत कलश ले जाने के लिए देते हैं कि वे सर्पों को इसे दिखा करके और फिर वापस कर देंगे। और यह वैदिक वांग्मय में भी यह कथा अन्यत्र अनेकत्र वर्णित है, केवल पुराणों और महाभारत में ही नहीं, इसके प्राचीनतम रूप ऋग्वेद में, कृष्ण यजुर्वेद में, शतपथ ब्राह्मण में और ऐतरेय ब्राह्मण में भी सूचित हैं और एक सांकेतिक और प्रतीकात्मक रूप में यह कथा वहाँ वर्णित है। उसी का नाटकीय विस्तार आख्यान के रूप में, जिसको कि अभिनय के द्वारा प्रस्तुत किया जा सके, इस रूप में सुपर्णाध्याय इस ग्रंथ में किया गया। और परवर्ती जो रूप है, पौराणिक और महाभारतीय जो रूप है इस कथा का, उससे इस कथा में एक अंतर यह भी है कि मूल कथा में छंद प्रतीकात्मक पात्र हैं। गरुड़ ही वास्तव में मूलतः एक छंद है। तो गायत्री छंद उनका एक आद्य रूप है। तो गायत्री छंद को अमृत लाने के लिए भेजा जाता है और गायत्री छंद को ही एक पक्षी के रूप में यहाँ निरूपित किया जाता है। तो यह सुपर्णाध्याय और केवल यही एक आख्यान नहीं है, इस प्रकार के अन्य भी आख्यान वैदिक भाषा में उस काल में प्रणीत हुए, रचे गए और उनका भी अभिनय हो, होता था, ऐसा लगता है। सामवेद की कौथुमी शाखा के मंत्रों को लेकर के अमृताहरणम नाम से एक अन्य आख्यान भी मिलता है और अमृताहरण में सुपर्णाध्याय का उल्लेख आता है, इसलिए यह सुपर्णाध्याय से परवर्ती है। जिन विद्वानों ने सुपर्णाध्याय पर काम किया है उनमें से कुछ ने इसको आख्यान माना, कुछ ने इसको गेय नाटक माना और विभिन्न मत इस पर दिए जाते रहे हैं। इसमें पद्य भाग अधिक मिलता है, मंत्र अधिक मिलते हैं, गद्य है, संवादों में गद्य भी है, गद्य का अंश कुछ कम है और गद्य भाग एक प्रस्तुता के द्वारा भी कहीं कहीं कहलवाया गया है, जो आख्यायक है, नैरेटर जिसको कहा जाता है, वह कथा का कथन करता है और कहीं कहीं संवाद पात्रों के हैं और वे संवाद दो पात्र अलग अलग बोलते होंगे, ऐसा भी अनुमान किया जा सकता है। कुल 160 मंत्र इस आख्यान में या इस नाटक में हैं। इकतीस वर्गों में उनको विभाजित किया गया है। पंद्रह अलग अलग सूक्त इसमें हैं। संवाद हैं अलग अलग उनके वक्ता का निर्देश आलेख के भीतर नहीं किया गया है। अनुमान होता है कि ये अमुक पात्र कहता है। और प्रथम दो सूक्त अनुष्टुप छंद में हैं, जो कदाचित बाद में जोड़े गए हैं, ऐसा अनुमान होता है। शेष जो सूक्त हैं, वो त्रिष्टुप छंद में है। और गद्य भाग में पात्रों की विभिन्न चेष्टाओं का वर्णन है कि वह ऐसा करती है, वह ऐसा करता है, गरुड़ उड़ कर के प्रस्थान करते हैं। सूत्रधार जिस प्रकार से संस्कृत नाटकों में कथा कथन करता है, लोकनाट्यों में जिस प्रकार से भागवत या सूत्रधार कथा कथन करता है, उस प्रकार से प्रस्तुता के कथन इसमें है जो कथा का परिचय देता है। कोई पात्र प्रवेश करता है और अपना परिचय देता है, यह भी इसमें मिलता है। तो गयाचरण त्रिपाठी का कथन है कि पंद्रह सूक्त किसी नाटक के अलग अलग अंकों की तरह हैं। पंद्रह अलग अलग दृश्य उनमें एक प्रकार से खुलते हैं और ग्रीक ग्रीक कोरस के समान संवादों में बीच बीच में समूह गायन होता होगा, ऐसा भी उनका मत है। और जो संवाद हैं, उनमें पात्रों की चेष्टाएँ अपने आप में अनुमित होती हैं। संस्कृत नाटकों में भी यह होता है कि पात्र जो बोलते हैं, उनके संवादों से ही वो क्या कर रहे हैं, इसका अनुमान हम कर सकते हैं। तो नाटकीयता संवादों में है। ग्यारहवां जो सूक्त सूक्त है, उसमें इंद्र बृहस्पति से पूछते हैं कि जिस स्थान पर अमृत कलश स्थापित है, वहाँ से आवाज़, वहाँ से स्वर कैसा आ रहा है? तो बड़ा नाटकीय एक तरह से दृश्यबंध बनता है कि जहाँ अमृत कलश पहरे में रखा गया है, वहाँ से कुछ उथल पुथल हो रही है और इसको संवादों के द्वारा प्रस्तुत किया गया है। संवादों में नाटकीयता है, वाचिक अभिनय के भी संकेत हैं। आरंभ में ही प्रस्तोता कहता है तो कथा बताता है, द्यावा पृथिव्यौ भवतो भगिन्यौ, ते मूर्तिमत्यौ चरतस्तु लोकान, द्यौरासीत् तत्र विनता सुपर्णी, भूमिस्तु नाभ्यभवत् कद्रु नामनी। द्यावा और पृथ्वी दोनों बहनें थीं, दोनों मूर्तिमान बहनें घूमती रहती थीं इस लोक में, लोकों में, और द्यौ वहाँ पर विनता थी और भूमि पृथ्वी वहाँ पर कद्रु थी। और इसी प्रकार से वर्णन करता है, दोनों के संतानें अलग अलग हुई और बड़ा बड़ा ही सुंदर काव्यात्मक वर्णन है। गरुड़ जब उत्पन्न हुए, प्रस्तोता कहता है, नरेटर या कथा गायक गरुड़स्य जात मात्रस्य त्रयो लोकाः प्रकम्पिताः, प्रकम्पिता मही सर्वा सशैल वनकानना। गरुड़ के जन्म लेते ही तीनों लोग कांप उठे, धरती कांप उठी, पर्वतों, वनों सहित। इस प्रकार से वह वर्णन करता है। और जो सूर्य को लेकर, जो उच्चैःश्रवा अश्व को लेकर जो विवाद है विनता और कद्रु के बीच, उसके संवाद जैसा मैंने कहा कि बड़े नाटकीय हैं। झगड़ा दोनों में होता है। विनता कहती है, आनु दीदी से उत मदे न माद्यसी। क्या तुम मतवाली हो गई है? तुमको तुमको मतवाली हो गई हो, तुमको दिखाई नहीं दे रहा है। कद्रु कहती है, किम आपश्यसी यद अश्व श्वेतो यदि वापि कृष्ण। तुम क्या देख रही हो? यह अश्व सफ़ेद वर्ण का है या कि कृष्ण वर्ण का है? किम नु केन नु कथम पश्यसी? तुम किस तरह से कैसे देख रही हो? आगे विनता कहती, अनतम वही वदसी कद्रु, काणे प्रतिघृष्ट दर्शने। तुम झूठ बोल रही हो कद्रु, तुम कानी हो, तुम्हारी दृष्टि धूमिल हो गई है। सर्वश्वेतमहम मन्ये नास्य कृष्णोस्ति कश्चन। मैं तो इसको पूरा का पूरा सफ़ेद देख रही हूँ, इसमें कोई काला रंग है ही नहीं। इस प्रकार के संवाद हैं, काव्यात्मक संवाद भी हैं। वैदिक भाषा का यह प्राचीनतम रूप है। विनता चिंतित हो जाती हैं जब उनको दास्य से छुड़ाने के लिए गरुड़ स्वर्ग की ओर प्रस्थान करते हैं। अरुण जो उनके बड़े भाई हैं, वो अपनी माता को आश्वस्त आश्वस्त करते हैं कि तुम्हारा छोटा बेटा बहुत पराक्रमी है। यह बहुत ही सुंदर वर्णन है गरुड़ का। ओजेव सहेव नभेव विश्वमिव, ओजेव सहेव नभेव बलमिवाभ्रमिव भीरिव महद्बलमप्रतिदृश्यमेतद् गरुत्मत्युपमा नास्ति शुंगे। शुंगे यह संबोधन है, शुंगे विनता का पर्याय है। हे माता विनता, ओज की तरह, सह या बल की तरह, नभ आकाश की तरह, अभ्र बादल की तरह, अप्रतिमेय, अप्रतिदृश्य, अनभिभवनीय गरुड़ है, महत बलम, उसमें बहुत बल है, उसकी कोई उपमा ही नहीं हो सकती है, ऐसा वह कहते हैं। आगे वह कहते हैं, वातोस्य प्राणान मरुतोस्य पक्षौ अग्नि, शिरो रक्षतु जात वेदाः अहम पुरस्तादहमस्मि पश्चात चंद्रो ललामम गरुड़स्य पक्षे। वात पवन इसके प्राणों की रक्षा करेगा, मरुत इसके पक्षों की रक्षा करेंगे, अग्नि इसके सिर की रक्षा करेंगे। जात <coughs> जात वेदस अग्नि, मैं इसके आगे हूँ, मैं ही, मैं इसके पीछे भी हूँ। और ललाम या सुंदर जो चंद्रमा है वह गरुड़ के पक्ष में है। इस तरह से वे आश्वस्त भी करते हैं।
एक जो अन्य अंतर है मूल आख्यान सुपर्णाध्याय या नाटक सुपर्णा सुपर्णाध्याय का महाभारतीय तथा पौराणिक आख्यान से, उपाख्यान से, वह यह भी है कि महाभारत और पुराणों में गरुड़ विष्णु के वाहन हैं और विष्णु का वहाँ बहुत ही महत्वपूर्ण उनकी बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका वहाँ पर है। और इस पूरे आख्यान में विष्णु का उल्लेख, सुपर्णाध्याय जो आख्यान, वैदिक आख्यान है, उसमें विष्णु का उल्लेख नहीं है। इसलिए महाभारत से तो निश्चित रूप से यह बहुत पुराना है, यह कहा जा सकता है। और ऐसी स्थिति में यह विश्व का सबसे प्राचीन नाटक माना जाना चाहिए। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।